तोड़ो एवरीवन, आइम लिंकन सागर, तोड़े वी आर गोईंग तो डिसकस अबाउट एल सेक्षन एंड क्रॉस सेक्षन, एल सेक्षन का मतलब होता है लॉंगिटूट सेक्षन, जब हम किसी लिनियर सर्वे को करते हैं, तो उसी सर्वे से जो हमारा ग्राफ बनता है वो ह होता है एल सेक्षन, एल सेक्षन का बिसिकली यूज मैं आपको बता दूँ, इसका यूज हम जब कोई भी कैनाल डिजाइन करते हैं, या फिर कोई भी ड्रेन हो, रोड हो, या कोई मैट्रो प्लान बन रहा है, तो इसके लिए हम लोगों को सबसे पहले एक ग्राफ जनरेट करना होता है, जो कि हम गवर्मेंट में सब्मिट करते हैं, जिससे हमें ये पता चलता है, कि अगर हमारी कोई रोड है, तो वो कितनी अप है या डाउन है, अप एंड डाउन पता करने के लिए हमें ये जो ग्राफ जनरेट करना होता है, यही होता है हमारा क्या एल सेक्षन, जिसके लिए हम सबसे पहले कुछ instrument का use करते हैं जैसे कि सबसे पहले होता है total station, auto level, gps, throttle light और ये जो हमारे instrument है इनसे हमें क्या मिलता है कुछ level मिलते है जो कि हमारा benchmark हो सकता है जैसे कि कोई भी अगर level आ रहा है वो mm में हो या centimeter में उन level को ले करके हम autocad पे क्या है कुछ एक तरीके से drying बनाते है जो कि एक graph है लेकिन इसका नाम है L section अगर आप इस graph को देखे तो यहाँ पे कुछ level दिये हुए है जो कि level क्या है हमारे road के center point है उन center to center point को हम लेते हुए चलते हैं और उससे एक graph generate होता है इस graph में आपको यह चीज़ clear हो जाती है कहाँ पे हमारा level अप है और कहाँ पे down है जिससे कि अगर हम देखे तो government अगर कोई भी estimation निकालेगी कि अगर वो कोई road बनाने जा रहे है तो उसकी cost क्या आएगी उसकी cost को पता करने के लिए पहले यह पता होना जरूरी है कि वो level कितना up है या down है क्योंकि अगर up जादा होगा तो उन्हें क्या करवाना होगा cutting करवानी होगी और अगर level down होगा तो उस पे क्या होगा material फिल करवाना होगा अगर हमारी feeling जादा आ रही है आई यह तो इसके features हम बात करते हैं कि इसके features क्या क्या है जैसे कि आप यहां पर देखे total station के थुरू एक survey किया जा रहा है जो कि road का survey है लेकिन इसमें अगर हम देखें तो इसमें कुछ slope आ रहा है जैसे कि आप देखना है कि आगे कि और slope down जा रहा है लेकिन इस down level को अगर हम देखना चाहिए तो total station से दिखाया गया है इसमें हम challenge का भी use कर सकते challenge से हमारी क्या है distance clear हो जाती है कि road की distance क्या होगी कितने kilometer का है यही हमारा graph इसको हम लोग बोलते है longitude section and next is cross section cross section longitude का ही एक part होता है जो कि L section जब हम generate करते है तो जैसे हमने कोई अगर L section में center point लिया हो तो उसी एक center point का एक cross section generate होता है अगर हम देखें कि अगर हम कोई road जब बना रहे है तो उस road के लिए जो graph बनेगा और उस graph का जो एक center point होगा उस center point का एक cross section जनरेट होता है मैं यहाँ पर एक example लेता हूँ कि अगर हम बात करें कि मुझे एक 10 km का highway डिजाइन करना है और 10 km का highway है और उसका point लिया गया है 500 meter पे तो total उसके जो cross section जो बनेंगे वो total 21 बनेंगे क्योंकि हमारा जो challenge होगा वो 0 से start होगा और 500 meter के according total L section के जो center point होगे वो total 21 होगे तो 21 हमारे L section के point होगे और 21 L section से पर L section के जो center point से अगर देखा जाए तो पर L section के point से एक हमारा cross section generate होगा यह जो cross section है यह basically क्या है कि road के चोड़ाई को graph के through एक generate करके यहाँ पे represent कर रहा है जो कि आप देख रहे हैं कि यहाँ पे road का slope दिखाए गया कि यहाँ पे कितना up है center और इसके side यानि कि left side and right side कितना down जा रहा है तो आप यहाँ पे देख सकते हैं इससे क्या होता है कि हम जै ही generate किये जा सकते हैं आईए तो इसके features के बारे में बात करते हैं कि आप यहाँ पे देख सकते हैं कि एक 3D view दिखाए गया है एक road का जो कि आप यहाँ पे देखे यह road हमारी बनने के बाद ऐसी होनी चाहिए लेकिन actual में जब हम road बनाते हैं तो अगर जैसे हम पहले L section बनात लेकिन इससे पहले जो मैंने आपको graph दिखा था उस graph में आपने देखा था कि उसका level कुछ उल्टा ही था कहीं पे level up है तो कहीं पे down है तो अगर हम road को अगर चोडाई के according उसकी दिखाना चाहते कि कहाँ पे depth उसकी down है या up है तो वो हम cross section के graph के तुरू दिखा सकते हैं अ कहीं न कहीं जाकर के आगे जाकर down भी हो सकता हो कहीं पे up हो सकता है तो particular point को अगर हमें find out करना है तो उसके लिए हमें cross section की जरौत पड़ती है क्योंकि अगर जब government देखेगी तो वो पूरे road का survey नहीं करगी वो particular उस area को develop करने के लिए या उस area को दुबारा से generate करने के था हम नहीं कहें थांकि लूझना necessary and thanks वह बतुत सब्सक्राइद को siya and thank you for watching this video थांक्स if you like the video then subscribe our YouTube channel cat India and press the bell icon for more updates